नमस्कार आप देख रहे हैं IBN 9 और मैं हूं कल्यारी महाजनाब के साथ आए मुखातिब होते हैं अभी के ताजा तरीन हालातों से खाते गाओं के अंतरगत कोरोना संक्रमन काल के दौरा नवरात्री परवका उस्साह फीका रहा लेकिन शद्धा इवं भक्ति इवं आस्सा के समागम मा दुर्गा की आरादना का पर्व नवरात्री शाशन की गाइड लाइन के अनुसार कोरोना संक्रमर से बचाओ के तहट लोगों ने मंदिरों में नहीं बलकि घर पर रहकर ही दुर्खा भक्तों ने नवरात्री का पर्व मनाया खाते गाओ नगर के प्राचीन खेडापती हनमान मंदिर पर शधालों ने मा की आरादना की नर्बदा कॉलोनी में जितेंदर दुबेजी के अहां मा भगवती की आरादना की गई इस प्रकार दुर्गा मंदिर पुलिस्थाना खाते गाउं में एवं मादायालो मंदिर में भी नवरात्री पर्व मनाया गया संदर्पुर में नर्बदा प्रसाथ चौहान के यहां भी मादुर्गा की आरदना की गई कोरोना के काल के कारण भक्तों को यहां प्रवेश नहीं मिला इसी प्रकार दादाजी धुनी वाले दर्बार शामला है इस भोपाल में साधक संत गुरुदेव दादा भाई के सानिते में साधक संत गुरुदेव दादा भाई ने बताया कि कोरोना के संक्रमन से मुक्ती एवं जगत कल्यान के लिए यह दिव्य अनुष्ठान इस वर्ष दादाजी दर्बार में भक्त परिवार, शिश्य परिवार एवं जगत कल्यान के लिए आयजित हुआ है आज पुर्णा होती के साथ शचंडी यग्य का समापन हुआ इस अवसर पर गरीब बस्ती में भंडारे की सामगली पहुचाए गई और सभी भक्तों इवं शिश्य परिवारों से साधक संत गुरुदेव दादा भाई ने आशिरवात प्रदान करते वे कहा कि अभी संकर्मन काल चल रहा है सभी लोग अपने अपने घरों पर रहकर सुरक्षित रहें और शाषन प्रशाषन की गाइडलाइन का पालन करें खबरों का सिलसला यूही बादस्तूर आईबेन नैन के साथ चारी रहेगा आप बने रहें आईबेन नैन पर हर खबर का होता है असर हर खबर पर है हमारी पैनी नजल अगर आपको पसंद है हमारी खबर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेर करना ना भूले और आपके पास है अगर कोई विज्यापन या खबर तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए नमबर पर कॉल करें